प्लेंटेव अगर टॉट्स में किसी तरीके का कोई केस लेकर जाना चाहता है, डिफेंडेंट के खिलाफ तो वो ला सकता है बशरते, जिस केस के लिए वो जा रहा है, वो टॉट का एसेंशल पूरा करता हो। वहीं पे defense के defendant के पास कोई available है तो TOTS में 8 तरह के defenses दिये गए हैं जिसमें से आज हम एक को cover करते हैं जो की है Volanty Not Fit Injury इसका मतलब defense of consent यहाँ पर हम इसको एक case से समझते हैं जो की case है आपका Halls vs. Brooklyn Auto Racing Club यहाँ पे car racing का game चल रहा था जहाँ पे दो cars आपस में collude कर जाते हैं और जिसकी वज़ासे एक गाड़ी tumble up होकर spectator के उपर गिर जाती है और जिस spectator के उपर गिरती है वो हमारे plaintiff है plaintiff ने उनके खिलाफ defendants आपके case कर दिया कि आपकी वज़ासे मुझे injury cause हुई है court ने कहा यह implied है कि आपको अगर ऐसे racing हो रही है तो आपको चोट भी लग सकती है तो यहाँ पे plaintiff को किसी तरह की remedy नहीं मिली और वहाँ पर defendant जो है वो succeed कर गया Thank you